आज की यह वीडियो हम एक मोटिवेशन थॉट से शुरू करेंगे कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर मंजिल में मिलेगी, मिलने का मजा भी आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की यह वीडियो राजनीति शास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं जिनकी परीक्षा लगी है कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। और इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूड है, क्वेश्चन है और उसका आंसर भी है, जो कि पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और इस बार आपकी परीक्षा में आने की संभावना है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। कुछ पॉइंट होंगे जो कि हम आपको बताएंगे कि आप उस पॉइंट के तरीके अपनाकर आप परीक्षा में कैसे पास हो सकते हैं। तो वो तरीके, वो ट्रिक्स हम वीडियो के अंतर्गत बताते हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखा करिए, ठीक है। प्रूफ देख लीजिए, बी प्रथम वर्ष राजनीति सब्जेक्ट है आपका, प्रथम सेमेस्टर है और प्रश्न पत्र का नाम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं भारत का संविधान है। इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि अनुसूचित जनजाति किसे कहते हैं, जनजाति आयोग के गठन पर प्रकाश डालिए। तो चलिए जानते हैं अनुसूचित जनजाति किसे कहते हैं। इस पर कोई स्पष्ट परिभाषा नहीं दी गई है, लेकिन निज-, जिन जातियों में आदिम लक्षणों के संकेत मिलते हैं उनकी विशिष्ट संस्कृति है, भौगोलिक एका, ठीक है, एकाकीपन है, अपने समुदाय के साथ स्वच्छंद संपर्क में संकोच और उनका पिछड़ापन है। इसी को ध्यान में रखते हुए ए, राष्ट्रपति संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श करके एक सूची तैयार करवाता है जिसे संसद के पास भेज, भेजा जाता है, ठीक है। संसद कानून बनाकर उस सूची में शामिल जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल कर सकता है। और उत्तर पूर्व के राज्यों तथा बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं झारखंड में जनजातियों की संख्या अधिक है। इन जन इन जातियों की स्थिति अन्य समुदाय से काफ़ी निम्न है। इनकी समस्याएं जो हैं जानकारी करने, मतलब कि इनकी समस्याओं की जानकारी करने तथा इन्हें दूर करने का प्रयास शासन द्वारा किया जा रहा है। इसलिए अनुसूचित, अ, जात एवं जनजाति आयोग का गठन किया गया है और अनुसूचित जनजाति से जुड़े हुए शिक्षित वर्ग तथा अन्य समाज सेवी अब अपने समुदाय की स्थिति में सुधार करने के लिए अपने जातियों को जगाने का काम कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक टेबल प्रस्तुत कर दी है जो कि अनुसूचित जनजाति के कुछ एग्जाम्पल यानी अनुसूचित जनजाति जो हैं, ठीक है, उसके नाम कौन कौन से हैं, ठीक है, कौन कौन सी जातियां हैं जो अनुसूचित जनजातियों के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। पहला है कि भैया भोट बोध कहा जाता है, एक गुज्जर होता है जाति, ठीक है, है, ठीक है, कन्नौर किन्नौर होता है, पगवाला होता है, भोट बोध गद्दी, ठीक है, जड़ लंबा खम्पा, ठीक है, लाहौला स्वांगला, ये कुछ जातियां होती जो अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत आती हैं। इसी तरह कुछ होती हैं अनुसूचित जाति, ठीक है, ये तो अनुसूचित जनजाति है, एक होती अनुसूचित जात, एक होती है बैकवर्ड पिछड़ा ओबीसी और एक होता है जर्नल, ठीक है। तो ये सब होती हैं जातियों के प्रकार, ठीक है। मतलब कि जातियों का प्रकार का मतलब ये हो गया कि कैटेगरी, ठीक है, जैसे कि बोलते नहीं आप किस कैटेगरी, आप जर्नल के हैं या फिर आप ओबीसी हैं, या फिर आप एससी एसटी हैं, क्या हैं, ठीक है, तो वो वाली बात है, ठीक है। तो इस प्रकार आप अनुसूचित जनजातियों का थोड़ा परिचय लिखेंगे कि अनुसूचित जो जातियां हैं, पहले तो आप एग्जाम्पल इस तरह लिख लेंगे कि ये सब आते हैं अनुसूचित जाति के अंतर्गत जातियां। उसके बाद आप लिखेंगे अनुसूचित जो जनजातियां ये उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड आदि में ज़्यादा देखने को मिली। उनकी जो समस्याएं भैया पिछड़े मतलब कि बहुत नीचे वाले मतलब कि नीचे पिछड़े हुए लोग हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं, बहुत पिछड़े हुए लोग हैं। तो इनके लिए गवर्नमेंट प्रशासन जो लगातार ठीक है, इनके लिए योजनाएं और इनका जो व्यवस्था है उसको सुधार करने के प्रयास में लगातार लगी है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड है, बाकी आप तैयार कर सकते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। अगला है कि क्रिप्स मिशन की विवेचना कीजिए, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है। तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान की सेना मित्र राज्यों पर विजय प्राप्त करने की तरफ बढ़ रही थी। ध्यान से सुनेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान की जो सेना थी वो मित्र राज्यों पर विजय प्राप्त करने की तरफ बढ़ रही थी। ब्रिटेन सहित मित्र राज्यों की स्थिति दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही है, मतलब कि कंडीशन जो है उनकी बिगड़ खराब होती जा रही है, उनके सेना कम हो रहे हैं, उनके लोग कम हो रहे हैं, लोग अलग भाग रहे हैं, ठीक ऐसी कंडीशन हो गई थी। ओके, और ऐसी स्थिति में ब्रिटेन की चर्चिल सरकार ने भारतीय नीति में परिवर्तन लाने के लिए दबाव बनाना शुरू कर दिया। ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने भारतीय राजनीतिक गति रोध को दूर करने के लिए 11 मार्च 1942 को ब्रिटिश कॉमन्स सभा में घोषणा की कि वे सर स्टैफर्ड क्रिप्स को भारत भेज रहे हैं। मजदूर दल के नेता क्रिप्स इससे पहले सोवियत संघ और ब्रिटेन के एक मध्य एक संधि, ठीक है, करार, मतलब कि सोवियत संघ और ब्रिटेन के मध्य एक संधि कराकर प्रशंसा प्राप्त कर चुके थे। कहने का मतलब जो मजदूर लोग थे उनके एक नेता थे, ठीक है, क्या यहाँ पर लिखा मेन पॉइंट समझिए, ठीक है, मजदूर दल के नेता थे जो मजदूर लोग थे क्रिप्स, ठीक है। इससे पहले सोवियत संघ और ब्रिटेन के मध्य एक संधि करारा, ठीक, कराकर प्रशंसा प्राप्त कर चुके थे। कौन? क्रिप्स, ठीक है, तथा दो बार भारत आ चुके थे, इसलिए भारतीयों को उनसे बड़ी आशाएं थी कि भाई अगर कोई काम करेंगे तो हमारे हित में करेंगे, और उनसे बहुत उम्मीद थी, ठीक है। उसके बाद 22 मार्च 1942 को, ठीक है, क्रिप्स दिल्ली आए और अपने 20 दिन के भारत प्रवास में कांग्रेस, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, उदारवादी, दलित और देसी रियासतों के प्रतिनिधियों से भेंट की। मतलब कि सभी लोग जितने भी वर्ग के, जितने भी धर्म के लोग थे, सभी से मुलाकात की। इसके बाद ब्रिटिश सरकार की तरफ से भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए कुछ प्रस्ताव रखे, जिन्हें क्रिप्स प्रस्ताव या क्रिप्स योजना कहा जाता है, जो कि आज प्रसिद्ध है। लोग इस आपके जो सब्जेक्ट है उसमें इन सभी प्रश्न आते हैं, जो कि यहाँ पर कुछ प्रस्तुत हैं। ध्यान से सुन लीजिए और ध्यान से पढ़ लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और क्रिप्स वाला मतलब कि कभी कदार आ जाता है, ये नहीं कि हमेशा रिपीटेड होता है, लेकिन कभी कदार आ जाता है, तो फोकस जरूर कर लेंगे। ओके, ये क्वेश्चन तो गारंटी वाला है कि हमेशा आएगा ही आएगा, लघु उत्तर में, दीर्घ उत्तर में, किसी न किसी में। भारतीय संविधान में वर्णित नागरिकों के मूल कर्तव्य, ठीक है, तो मूल संविधान में भारतीय नागरिकों के लिए कर्तव्य नहीं बताए गए थे, जो कि आप लोगों को मालूम है कि भारत, जो भारतीय संविधान ये हमारे जो हमारे बा, बाबा भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखित संविधान है, इसी के अंतर्गत बहुत सारे अनुच्छेद, बहुत सारे जो, ठीक है, अलग अलग संशोधन जो वो संविधान बनाए उसमें किए गए हैं। तो उसी से संबंधित क्वेश्चन है, कुछ नाग, जो नागरिक है, जो आम जनता है, उसके कुछ कर्तव्य हैं जो कि भारतीय संविधान में लिखा गया है, उसके बारे में यहाँ पर प्रश्न है, उसके बारे में जानते हैं कि क्या मामला है पूरा। मूल संविधान में भारतीय नागरिकों के लिए कर्तव्य, नागरिकों के लिए कर्तव्य नहीं बताए गए थे। सन 1976 में बयालीसवें संशोधन के द्वारा संविधान के भाग चार में अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत इक्यावन का जोड़ा गया, लेकिन इसे भाग थ्री में दिए गए मूल अधिकारों के साथ पढ़ा जाता है। भारतीय नागरिकों के लिए दस मूल कर्तव्य बताए गए हैं जो कि निम्नवत है, ध्यान रखना। ये आपके न, हमारे, आपके, आपके घर के, परिवार के दोस्त या सबके ए टू जेड सभी नागरिक के ये कुछ मूल कर्तव्य हैं। जैसे कि नंबर एक पे है कि संविधान, राष्ट्रध्वज एवं राष्ट्रगान का सभी नागरिक सम्मान करेंगे, यानी कि जो आपका देश का तिरंगा है और जो राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रगान, ठीक है, ठीक है, जनगणमन, इसका आप लोग रिस्पेक्ट करेंगे और इसको सम्मान के नज़रिए से देखेंगे। और दूसरा है कि प्रत्येक नागरिक स्वतंत्र संग्राम के पावन आदर्श, आदर्शों का अनुसरण करेंगे, ठीक है, और सभी नागरिक भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को प्रोत्साहन देंगे। प्रत्येक नागरिक देश की रक्षा करेंगे, ठीक है। मान लीजिए कोई विवाद होता, कोई समस्या होती, कोई बाहर से अटैक करता, तो उसके लिए रक्षा करने के लिए आगे बढ़ेंगे। और अगला, भारत के सभी लोगों में एकता की भावना को विकसित किया जाए, मतलब कि एकता मतलब कि एक ये नहीं कि किसी से किसी बिना कोई मतलब कि विवाद कर लें, आपके पड़ोस में, घर में, बगल में कहीं जा रहे हैं वहाँ पे विवाद कर लें, ठीक है। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये सब नहीं होनी चाहिए। एकता के मतलब सब लोग एक साथ कोई काम करें, कोई योजना बनाए तो एक साथ उसमें सभी लोग सपोर्ट करें, ठीक है। जो देश के लिए भी हित होगा, आपके समाज के लिए भी हित होगा, आपके जो क्षेत्र है उसके लिए भी हित होगा। तो इसलिए बताया जा रहा है एकता की भावना को विकसित किया जाए। और अगला पॉइंट है छः नंबर कि प्रत्येक नागरिक हमारी सांस्कृतिक और गौरवशील परंपरा का महत्व समझेगा और संरक्षण करेगा। जो हमारे कल्चर है, जो हमारे रीति रिवाज है, उनका महत्व समझेगा और उनको कंटिन्यू फॉलो करेगा, ठीक है। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा सभी नागरिक करेंगे, मतलब कि पर्यावरण पर जो होता है उसकी सभी रक्षा करेंगे। मान लीजिए कि जो फालतू का धुआं फैक्ट्रियों से, इन सब का विरोध किया जाए और जो लोग मतलब कि जो बाइक से धुआँ निकलता है, किसी कार से धुआँ निकलता है, तो वो हमारे पर्यावरण को दूषित करता है, तो इसके लिए आप विरोध करें ताकि वो ऐसा काम ना करे, हमारा पर्यावरण दूषित ना हो। बहुत सारे पेड़ जो कटते हैं, ठीक, अंधाधुंध कटाई होती है, तो इससे पर्यावरण पर बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है, तो पेड़ की कटाई ना हो, मतलब कि इस सभी चीज़ों के लिए रक्षा करेंगे, ठीक है। अगला कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण को ज्ञानार्जन की भावना विकास करें, विकास करें, ठीक है, भावना का विकास करें। अगला है कि सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखने के लिए प्रत्येक नागरिक दृढ़ रहेंगे, यानी कि एक जगह खड़े रहेंगे कि हम इसकी रक्षा के लिए हैं, ठीक है। अगला है कि व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास, मतलब लगातार प्रयास करते रहेंगे, ठीक है, कोई भी क्षेत्र है, कोई भी कार्य है, ठीक है। तो ये है कुछ दस मौलिक या फिर वर्णित नागरिकों के मूल कर्तव्य, जो कि आपको वैसे भी आना चाहिए, गारंटी ये प्रश्न आता ही आता हमेशा, और इस बार भी आएगा। तय। अगला क्वेश्चन है भैया कि संघीय मंत्री परिषद की रचना एवं अधिकारों का वर्णन कीजिए, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, कई बार आ चुका है, ध्यान से सुनेंगे। अभी मैं आपको एक ट्रिक और एक और भी अच्छा तरीका बताऊंगा कि आप और अच्छे से कैसे पास हो सकते हैं, तो ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा। तो संघीय मंत्रिपरिषद की रचना बताइए और इसके अधिकार बताइए। बेसिक सा परिचय जानते हैं इसका, ध्यान से सुनते रहेगा, आपको पूरा समझ में आएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो पहले संघीय मंत्रिपरिषद की रचना फिर जानेंगे, फिर अधिकार जानेंगे, ठीक है। तो उत्तर में लिखना है कि राष्ट्रपति के कार्यों में सहायता, मतलब कि जो राष्ट्रपति के बहुत सारे कार्य होते हैं उनके कार्य में सहायता और उनको एडवाइस देना, परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होती है। मतलब कि एक तरीके से बहुत सारे लोगों का गठन किया जाता है और मंत्रिपरिषद पूरी तरह होता है, ठीक है। बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है, ये एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं, ये सहायता करते हैं और परामर्श देते हैं राष्ट्रपति अगर कोई कार्य करने जा रहा है फिर राष्ट्रपति के कार्य में, ठीक है, उनकी मदद करते हैं, ठीक है। उसके लिए एक मंत्रिपरिषद होती है। तो यही मंत्रिपरिषद होती है जिसमें बहुत सारे लोग गठन होते हैं। एग्जाम्पल के तरीके से समझिए, ठीक है। और उन सभी जो मंत्रिपरिषद होते हैं, ठीक है, ये पूरे के पूरे ये ग्रुप वाले लोग जी, इनका सबका जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है। जैसे कि इस समय हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, तो ये मंत्रिपरिषद के अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो इन्हीं के मंत्रिपरिषद जो होता है प्रधानमंत्री जी का, ठीक है, इन्हीं के जो परामर्श होते हैं, जिनके जो एडवाइस होते हैं, इनकी जो ठीक है, मतलब कि एक तरीके से सहायता करते हैं, ठीक है, ये सब राष्ट्रपति की को, कोई भी कार्य होता है उसमें ये मंत्रिपरिषद के जो लोग होते हैं, मंत्रिपरिषद जो होता है ये पूरी तरह सहायता और एडवाइस देता है। और इन सभी मंत्रिपरिषद जो ये होता है इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, याद रखेंगे। और प्रधानमंत्री की नियुक्त राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो पहले तो इलेक्शन होता है पब्लिक के द्वारा, लेकिन वहाँ पर जब फाइनल निर्णय आता है तो वहाँ पर जो सिलेक्शन होता है, सिलेक्ट किया जाता है, वो राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है, ठीक है। वरना आप कहेंगे तो वोट क्या हम लोग डालते हैं तो क्या राष्ट्रपति करेगा तो हमारा क्या फ़ायदा, तो पहले आप लोग वोटिंग कर देंगे, लेकिन जब वहाँ फाइनल डिसीजन होगा तो वो राष्ट्रपति ही करता है, ठीक है। कौन बनेगा राष्ट्रपति, वो प्रधानमंत्री, ठीक है, वो राष्ट्रपति डिसाइड करता है। तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्त वह प्रधानमंत्री के परामर्श से करता है।
ध्यान रखेंगे, प्रधानमंत्री की नियुक्त राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति वह प्रधानमंत्री के परामर्श से करता है। मतलब कि भाई प्रधानमंत्री की नियुक्ति तो राष्ट्रपति कर दिया, लेकिन जो अन्य मंत्री होते हैं उनकी जो नियुक्त है वो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से सजेशन लेता है, सुझाव लेता है, तभी करता है, ठीक है, अन्य मंत्री, ठीक है। अनुच्छेद 75 में मंत्रिपरिषद के बारे में निम्न बातें कही गई हैं जो कि आपके समक्ष निम्नवत है। पहला है कि भैया प्रधानमंत्री की सलाह पे राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्त करेगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा, सभी मंत्री मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी रहेगा। प्रत्येक मंत्री को अपना पद धारण करने के पूर्व राष्ट्रपति के समक्ष पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण करनी होती है। जैसे कि आप लोग देखते नहीं कि जैसे राजस्थान में इलेक्शन हुआ है, ठीक है, तो वहाँ पर प्रधानमंत्री की नियुक्ति हो गई, शपथ पत्र, ठीक है, के लिए पूरा माहौल बनाया गया था, पूरा मीटिंग हुई थी एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है, शपथ पत्र ग्रहण समारोह हुआ था और इसी तरह राजस्थान में भी हुआ था, मध्य प्रदेश में भी हुआ था, ठीक है। तो ठीक है, तो वो एक तरीके से बोल सकते हैं वो शपथ ग्रहण समारोह है, तो उस सभी जनता रहती वहाँ पर, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, ठीक है, जो उस राज्य के होने वाले हैं वो सभी राज्यपाल उपस्थित रहते हैं, उपराष्ट्रपति होते हैं, ठीक है, उपराष्ट्रपति बोल रहे सॉरी, वो प्रधानमंत्री होते हैं और उप मुख्यमंत्री होते हैं, ठीक है, राज्यपाल होते हैं। इन सभी की मौजूदगी में किसी भी जो मुख्यमंत्री होती है उसका नियुक्त किया जाता है। वो एक शपथ ग्रहण मतलब पत्र लिखा जाता है, उसमें सब लिखा रहता है कि हम अपने पूरी निष्ठा और पूरे ईमानदारी के साथ देश की मतलब कि देश की जनता की रक्षा करेंगे और किसी भी चीज़ की समस्या नहीं होने देंगे। ये सब शपथ पत्र जो होता है उसमें लिखा रहता है, तो वही शपथ पत्र पढ़ना होता है, ठीक है, तो वही कहते हैं शपथ पत्र ग्रहण करना। और अगला पॉइंट है कि यदि कोई मंत्री पद धारण करते समय संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं है तो छः माह के अंदर संसद सदस्य होना आवश्यक है, ठीक है। सभी मंत्रियों को वेतन भत्ते तथा अन्य वे सभी सुविधाएँ मिलेंगी जिससे संसद विधि द्वारा निर्धारित करेगी। तो ये कुछ हैं, ठीक है, प्रमुख क्या मंत्रिपरिषद के बारे में बातें, ठीक है। मंत्रिपरिषद के कार्य जो कि आपके समक्ष प्रस्तुत हैं, पढ़ लीजिएगा। देश की नीतियों को निर्धारित करना, विदेश नीति का नियंत्रण करना, पदाधिकारी की नियुक्त, पूरी डिटेल है, question answer है, बहुत सिंपल भाषा में है, कोई हार्ड भाषा में नहीं है, ताकि आपको समस्या ना हो। ये क्वेश्चन है कि न्यायिक पुनर्, ठीक है, विलोकन क्या है, ये कभी कदार आता है तो पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते बेशक। अगला एक उच्च न्यायालय के गठन एवं क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है, लघु उत्तर दीर्घ उत्तर में ज़्यादा पूछे जाते हैं ये प्रश्न। उत्तर लिखना है कि संविधान अनुच्छेद 214 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, यानी जिसको आप लोग हाई कोर्ट बोलते हैं, ठीक है, जहाँ पर आपका मान लीजिए बोलते नहीं कि मामला कोर्ट चला गया, ठीक है, तो हर एक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट होगा, लेकिन संसद विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की व्यवस्था कर सकती है। वर्तमान समय में पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के लिए एक ही उच्च न्यायालय है। ध्यान से सुनेंगे, पंजाब और हरियाणा इन, ठीक है, और चंडीगढ़ के लिए इन तीनों जो हमारे शहर हैं, जो हमारे राज्य हैं, इनके लिए एक ही उच्च न्यायालय है, ध्यान रखेंगे। इस, इसी प्रकार मुंबई उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार महाराष्ट्र, गोवा, दमन दीव एवं दादरा नगर हवेली तक फैला हुआ है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। असम सहित पूर्वोत्तर भारत के सभी सात राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय अर्थात गुवाहाटी उच्च न्यायालय है। ध्यान रखेंगे, सात राज्यों के लिए एक ही उच्च उच्च न्यायालय है जिसका नाम है गुवाहाटी उच्च न्यायालय, ठीक है। इस समय भारत में कुल 21 उच्च न्यायालय हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है यहाँ पर। जैसे क्वेश्चन आ जाए कि भारत में इस समय कुल कितने उच्च न्यायालय हैं, तो आप वहाँ पर लिखेंगे 21। ये आपकी अतिलघु उत्तर है या आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आ सकता है, ठीक है। और सात राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है जिसका नाम है गुवाहाटी उच्च न्यायालय, ठीक है। और उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय जो इलाहाबाद में है, ध्यान रखेंगे। उत्तर प्रदेश जो देश प्रदेश है इसका उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट वो इलाहाबाद में है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। इस प्रश्न से आप सभी के काफ़ी सारे प्रश्नों के उत्तर क्लियर होंगे हुए हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न यहाँ पर है कि आगे यहाँ पर और भी बहुत सारी जानकारी दी गई जो कि आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। न्यायाधीश की योग्यताएं, यानी कि भाई भाई जज तो होता है, भाई उच्च न्यायालय है तो वहाँ पर जज भी होगा, जज को न्यायाधीश बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी बातें दी गई कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, और कम से कम दस वर्ष तक न्यायिक पद पर रहा हो अथवा एक, एक या एक से अधिक उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक अधिवक्ता यानी कि वकील रहा हो, ठीक है, और उसकी उम्र आयु जो है वो बासठ वर्ष से कम ना हो, ओके। और न्यायाधीश की नियुक्ति कैसे होती है इसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है। भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है कि यानी कि जो जज होते हैं, न्यायाधीश होते हैं उच्च न्यायालय की, उनकी नियुक्ति कैसे होती है। तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और संबंधित राज्य के राज्यपाल के परामर्श करके करता है। अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति उपर्युक्त के अतिरिक्त संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्त करते समय राष्ट्रपति प्रायः वरिष्ठता के सिद्धांत को अपनाता है। शपथ ग्रहण इसमें भी होता है, कार्यकाल इसमें भी होता है, ठीक है। वेतन भत्ता देखिए यहाँ पर देख लीजिए, कार्यकाल कितना होता है तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रह सकते हैं, परंतु उस इसके पूर्व भी वे राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंप सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वेतन कितना मिलता है तो वो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को नब्बे हज़ार रुपये तथा अन्य न्यायाधीशों को अस्सी हज़ार रुपये प्रतिमाह वेतन के रूप में मिलता है। लेकिन ये तो कहने वाली बात है, गवर्नमेंट की तरफ से इतना ही आता है, लेकिन वो लोग तो पर मंथ दसों लाख बीसों लाख कमा लेते हैं, क्योंकि बहुत सारी पार्टियाँ ऐसी आती हैं <laughs> जो भी मतलब कि जुर्म भी करके आएंगे, कानून का उल्लंघन भी करके आएंगे, तब भी उनको न्याय मिल जाता है। तो उच्च न्यायालय यानी कि जो हाई कोर्ट होता है उसके जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं बहुत कमाते हैं, आप सभी को मालूम भी होगा।
आगे भी बहुत सारी जानकारी दी गई, इससे संबंधित परीक्षा में कई बार आ चुके हैं तो तैयार कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल है जो कि आप सभी की जानकारी के लिए बता दें, निर्वाचन और जो आपका इस समय इलेक्शन होने वाला है, ठीक है, इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि मैं आपको कॉमन, मैं अपनी सोच बता रहा हूँ क्योंकि भाई इलेक्शन आने वाले हैं, तो सिंपल सिंपल सी बात है कि निर्वाचन और वोट से जुड़े, ठीक है, और आपके जो चुनाव से जुड़े हैं, इनसे सबसे क्वेश्चन आएंगे ज़रूर, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो जून उन्नीस सौ सत्तानवे में हुए संशोधन, देखिए उन्नीस सौ सत्तानवे के संशोधन हुआ था, ठीक है, उसके अनुसार राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार प्रत्येक व्यक्ति का नाम कम से कम पचास प्रस्ताव, ठीक है, प्रस्तावकों द्वारा प्रस्तावित तथा इतने ही निर्वाचकों द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। इसे संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति पद के लिए जमानत की राशि पंद्रह हज़ार निश्चित की गई है, ठीक है। और राष्ट्रपति का निर्वाचन के बारे में आप पढ़ सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, ज़्यादा समय है नहीं क्योंकि परीक्षाएं लगातार लगी हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है, कुल मिला के आप इसका उत्तर तैयार कर लेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है जो कि मैंने बताया था, ये चुनाव से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, आएंगे। भारत में चुनाव सुधार पर एक निबंध लिखिए, भारत में चुनाव जो सुधार है उस पर क्या क्या और अच्छे पे किया जा सकता है, ठीक है। तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के अंतर्गत निर्वाचनों का परीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण के लिए निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई। निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य उतने निर्वाचन आयुक्त होंगे जितने कि उपराष्ट्रपति समय समय पर मनोनीत करे। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति संसद द्वारा निर्मित किसी विधि के अधीन रहते हुए राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ध्यान रखेंगे, राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग से परामर्श करके आयोग की सहायता के लिए ऐसे प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्त कर सकता है जैसा कि आवश्यक समझे, ठीक है। निर्वाचन आयुक्तों और प्रादेशिक आयुक्तों की सेवा की शर्तों और पदावधियों ऐसी होंगी जो राष्ट्रपति नियम के द्वारा निर्धारित करे। मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपने पद से उन्हीं कारणों पर और उन्हीं रीतियों से हटाया जाएगा जिन कारणों और रीतियों से सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश हटाया जा सकता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी हेल्पफुल है, परीक्षा में कई बार आ चुका है भैया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि लोकसभा स्पीकर जिसको अध्यक्ष बोला जाता है, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष, उसके कार्य और शक्तियाँ, मतलब क्या-क्या कार्य होते हैं, उसके पास क्या-क्या पावर होती है लोकसभा स्पीकर यानी अध्यक्ष के पास, उसके बारे में लिखना काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है। हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, इसलिए बोल रहा हूँ कि इस बार भी आ सकता है। ओके, तैयार कर लीजिएगा, उत्तर आपके समझता है, ठीक है। उसके जितने भी कार्य हैं, उसके पास जितने भी पावर है, पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है, कोई आपको अलग भागने की जरूरत नहीं, पूरी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी और उसकी स्थिति भी यहाँ पर उपलब्ध है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ पैंतीस में भारत शासन अधिनियम की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। ये कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न के उत्तर को। ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैबिनेट मिशन की योजना के क्या प्रस्ताव थे, भारत को आज़ादी दिलाने में यह कहाँ तक सहायक रहा। बहुत ही हार्ड लेवल क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है, तो जरूर तैयार करके जाएं, ठीक है। हमारे पास ज़्यादा समय नहीं, क्या करें, हम मजबूर हैं बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। तो आप लोग इसका उत्तर तैयार कर लेंगे, बिल्कुल सिंपल भाषा में उत्तर मैंने यहाँ पर प्रस्तुत किया आप सभी के समस्त, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, विधायिका की शक्तियाँ में हौस के क्या कारण है? कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला कि एक बयालीसवां संशोधन किया गया था संविधान में, ठीक है, उसके द्वारा भारतीय संविधान में क्या परिवर्तन किए गए वो बताना है, यानी कि बयालीसवें बार संशोधन किया गया संविधान में, उसमें क्या परिवर्तन किया गया, क्या चेंजेस किया गया, उसके बारे में आपको लिखना है। काफ़ी हेल्पफुल और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया भारतीय नागरिक को संविधान में दिए गए मौलिक कर्तव्य, भैया मौलिक कर्तव्य और प्लस जो मौलिक अधिकार है उनको तो आपको जरूर पढ़ लेना है, ठीक है, अच्छे से तैयार कर लेना है, जो कि आपकी परीक्षा में हमेशा आता है और आता ही रहेगा हमेशा, ठीक है, मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय उपराष्ट्रपति की वास्तविक स्थिति को स्पष्ट कीजिए। कई बार प्रश्न ये भी परीक्षा में आ चुका है, गारंटी नहीं किस बार आएगा कि नहीं है, लेकिन कई बार आ चुका है। इस बात को हम आपको हिंट दे रहे हैं कि आपके पास समय तो बेशक तैयार करें, वैसे भी आपको जानना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा कि उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन कीजिए। तो सवज्ञा आंदोलन जो हमारे गांधी जी द्वारा चलाया गया था, इसके बारे में आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। सब ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी यात्रा जो इनकी थी, और मतलब कि कुल मिला के महात्मा गांधी से जुड़े दो प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे, चाहे अति चाहे लघु चाहे दीर्घ में, हंड्रेड परसेंट श्योर, तो जरूर तैयार कर लीजिएगा, काफ़ी टॉप लेवल का हाई लेवल का क्वेश्चन है। ओके, तो बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और ये पूरी की पूरी पीडीएफ है, इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे दोनों पे आप लोग को दे देंगे, वहीं से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और हाँ, एक अभी हमने 10 दिन पहले एक और महासंग्राम वीडियो अपलोड की है पॉलिटिकल साइंस की ही, ठीक है, उसको देख लीजिए और इस वीडियो को देख लीजिए। गारंटी कह रहा हूँ आपको कोई भी माइक लाल फेल नहीं कर सकता। इन दोनों के दोनों पीडीएफ जो छात्र हमें मैसेज करेंगे, जो छात्र यहाँ तक वीडियो देखे उन्हीं को मिलेगा, वो मैसेज कर देंगे तो आपको परीक्षा में कभी फेल नहीं होंगे। जय हिंद।